चोटा से सवाल ब्रिजेश से भी मैं चाहूंगी ब्रिजेश जिस तरीके से तस्वीरे सामने आई है और बहुत तेजी से सोशल मीडिया पर ये तस्वीरे वाइरल भी हो रही है इन्हें रहस्ते में रोशनी का नाम दिया जा रहा है इसके पीछे रोकेट भी बताए जा रहा है साथ ही साथ कोई इसे उलका पिंड कह रहा है जिस तरीके से एतियाब जी ने भी अभी बताया कि किस तरीके से इसे हम भुगो ये घटना मान सकते हैं तो इसे किस प्रकार से देखा जा रहा है क्या लोगों में देश्चत का माहौल है इस तस्वीर को देखने के बाद से या फिर लोगों में शानती है कि ये महल सिर्फ उलका पिंड था देखी कल रात से रमजान की शुरुआत हुई है और रमजान का चांद देखने के लिए काफी लोग घरों के उपर अपने मुबाइल लेकर बैठे हुए थे उन लोगों ने ये तस्वीरे जादतर लोगों ने कैद की है दहशत का माहल है क्योंकि समझ में नहीं आ रहा है ना ह कच्रा बता रहा है कोई कह रहा है कि जो चीन की निश्क्री सैटलाइट पड़ी हुई थी वो प्रत्विकी कक्षा भटकने के कारण यहाँ पर आ गई और उनके प्रत्विकी कक्षा में आने के बाद टुकले टुकले हो गए वो धरती पर आई है और भारत में कही हिस्सों म देखी भी कही है महराष्ट से कुछ अग्यात मलवा बरामत करने की भी बात की जा रही है अमेरिका ने ये भी दावा किया है कि ये चीन की सैटलाइट थी कुछ लोग इसे एलियन विमान बता रहे हैं तो कहीं न कहीं कोतुहल है और एक खौफ का वातबड भी लोगों में ह लेकिन सरकार की और से कोई बयान सामने अब तक नहीं आया है ना ही राज्य सरकार की और से नहीं के लिए कि अब भी सरकार के बयान का इंतिजार करना पड़ेगा एतियाब और ब्रजेश आप दोनों का बहुत जादा धन्यवाद